हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं आपका चनल शे बजार विद आयुश और बात करेंगे इस वीडियो में दोस्तों सारे आई-प्यो जो ग्रे मार्केट के बारे में तो यह कल से आक्षिन में रहता हुआ नजर आएगा सैजिलिटी इंडिया का आई-प्यो कल से आपको यह आई-प्यो ओपन होता हुआ दिखेगा साथ नवंबर तक दोस्तों यह जो इश्यू है वो बेसिकली ओपन होता हुआ देखने को मिलने वाला है आज का दिन दोस्तों इंपोर्टन्ट है क्योंकि आज के दिन हमारे सामने दोस्तों आएगी डीटेल्स किसकी कंपनी की आंकर बुक की किस तरीकी के आंकर इंवेस्टर्स जो है वो बेसिकली इस आई-प्यो के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं तो देखते हैं कब लिस्ट निकल कर आती है अभी तो लिस्ट निकल कर नहीं आई है जब तक मैं वीडियो बना रहा हूँ अल्मूस्ट दूस्तों साथ आ इप्लॉईस के लिए डिस्काउंट से तो दोनों एक्सीद्ण से पर अब कूलनिस्ठ होता हुआ दिखेगा इसका डीटेल वीडियो दोस्चनल पर आप गर पर आज है इसका डीटेल वीडियो दोस्तो आज चनल पर हम अप्लोड कर देंगे एक रुपे की फेस वाल्यू है 371 से 390 का इसका प्राइस बेंड है लॉट साइज है 38 छेयर्स का कुल मिलाकर दोस्तो 11,327 करूड का इशू है जिसमें से फ्रेश इशू है करीबन 4,000 करूड का तो ओफर फॉर सेल है रिमेनिंग 6,828 करूड का इंप्लोड के लिए डिस्काउंट है 25 रुपीज पर शेयर का तो दोनों एक्स्चेंजेस पर ये भी आपको लिस्ट होता हुआ दिखेगा यही देखना दोस्तों कि यहाँ पर स्विगी की जो आंकर बुक आएगी उसके अंदर कौन चे ना मलते है बिकाउस जैसाब को उन्हें निउस पहले बताई थी कि इसकी आंकर बुक को 25 गुना ओवर सब्सक्रिप्शन मिला है मतलब 25 ताइम्स दोस्तों जो बिट्स है वो रिसीव हुई है पर तो आंकर काटेगरी उनली अब ऐसा तो है नहीं कि 25 गुना के 25 गुना दे देंगे जितनी आंकर बुक होती ही उतना ही अलोकेट किया जाएगा लेकिन उसके अंतर कौन-कौन से फंड्स आते हैं वो एक देखने वाली बात रहेगी क्या बड़े बड़े फंड्स तो आएंगे बट कौन-कौन से आएंगे ये एक देखने वाली बात है जो इंट्रेशन रहेगी तो लेचसी होता क्या है जब anchor book निकल कर आएगे कल के दिन तो हम एक separate वीडियो जान पूछ के लाएगे ताकि हम बात कर सेगे सिर्फ anchor book के बारे में अधर आपको बता है मैं ज़्यादा तर separate वीडियो बहुत नहीं बनाता हूँ पॉकिन रहता है बट स्टिल अगर वो कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे तो definite लप को पता है कि कंपनी में कुछ में कुछ तो दमकम होगा देन दुस्तो आते हैं एकमाई सोलार होल्डिंग्स पर ये एशू भी ओपन होने वाला है 6 तरिक से 8 तरिक की लिस्ट होता हुआ नजर आएगा इसके अंदर भी इंप्लोईस के लिए डिसकाउंट है करेवन 27 रुपीज पर शेर का सो देखते हैं आपर कितना बड़ा करता हुआ नजर आ सकता है कल इसकी भी अंकर बूग जिसमें आपको ताय आएगी और इसके अंदर भी जो इश्यू है वो है एक में राइट तो दोनों आईप्यों से ये क्लाश करता हुआ नजर आएगा विकाज बाद धान रखियेगा सिर्फ एक दन बाद ही आपको नेवा बुपा का आईप्यों पनोता हुआ नजर आ रहे यानि इसके लाव दोस्तों दो अपकमिंग और मेंबोर इश्यू है जो हमको कभी भी डेट्स अनाउंस हो सकती है नाम पहला कौन सा है एंटीपीसी ग्रीन ऐसे देखें एंटीपीसी ग्रीन के बारे हमने लगातर बात करी रहे हैं आपको कहा भी है कि अगर आपको शेयर बाय करना पड़ेगा अभी तक कंपनी के दोरह रही फाइल नहीं की गई है अगर कंपनी रही फाइल करती फॉर एक्जामपल देन दोस्ते आद रखेगा आप इश्यू में पैसा अगर आपको लगाना है तो फिर शेयर उड़े कार्टिंग में पैसा नहीं लगा पाइंगे अभी तो देखे देट्स फाइनलाइज नहीं की गई है अकॉर्डिंग टो वाट मार्केट से इस राइट जो रूमर्स है वो बताय जा रहे है कि मात्र 10% का रखा जाएगा राइट ड्रीडिल का इसा 10% का ही है 75% है क्यू आइबी इसके बार में अब हम चर्चा सुन रहे हैं और यह बहुत जल्दी दूस्तों यह भी आरेच पी फाइल कर सकती है नाम है अवांसे फिनांशल सर्विसेस यह इश्यू बहुत जल्द उपन इस इश्यू है तो remaining offer for sale दोनों exchanges पे लिस्ट होगा यह बद्धान रखेगा इस इस इश्यू के अंदर क्यू आइबी का हिस्सा है 50% का जी हां 50% का रीटल का हिस्सा है 35% का का काफी समय के बाद को ऐसा IPO आएगा जो size अच्छा है और रीटल का हिस्सा भी 50% का है बाकि अगर IPO लेकर आएगी तो let's see होता क्या है अब दोस्तों बात करते हैं आप ग्रे मार्केट पर देखें नेवा भुपाय हेल्थ इंशॉरेंस जो IPO है इस IPO की जो ग्री मार्केट है वो वे तक स्टार्ट नहीं ही है यह 22 करोड का जो सब्सक्राइब कोई ग्री मार्केट में आक्टि दोस्तों अगला इशू आता है एक में सोलार होल्डिंग्स का इस IPO की ग्री मार्केट जो है वो यहां पर ज़रूर नहीं दिखा रहा है बट कहीं जगह पर दोस्तों दस परसन के आसपास चल रही है अब देखा जाए तो आप कह नहीं सकते कि देखें यह एक्जाक्ट है र हो दोस्तों साइजलिटी की ग्री मार्केट भी अभी अगर आप देखें तो अक्टिविटी डल दिखा रहा है यहां पर बट कई जगह पर दस परसन के आसपास जो ग्री मार्केट है वह साजलिटी की चलती बने जारी तो वहीं बात है ना आपको में बता रहा हूं कि कई जगा पर चीज इस तरीके से चल रही है तो लेट सी जब भी अपडेट्स आएंगे आप बताओंगा भी तो यहां पर कोई ग्री मार्केट नहीं है बाकि एफ कॉन्स की लिस्टिंग दोस्तों आज हुई लिस्टिंग खराब ही थी बट बाद में शेयर चल गया तो कह सकते कि नेगेटिव लिस्टिंग होने के बाद वो शेयर आपको पॉजिटिव तक जाता हुआ दिखा जो अपने आप में आप कह सकते हैं जितनी ग्रे मार्केट थी ना यह देखिए 478 479 का आज कहाई है तो आप समझ सकते हैं कि उतना शेयर चला गया तो यह अपने आप में अ यह एक ऐसे में इशू है जो उपन होगा फ्रम 8 तो 12 24 का प्राइस बेंड है बट कोई ग्री मार्केट अब तक इसकी स्टार्ट नहीं हुए तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था ओप फिल अप को वीडियो बढ़या लगा होगा तो लाइक कर देना चैनल से वाली बा थाकि यू फर इंड कर दो दो आख वीडियो